रंग भी रंगे पत्तो वाले पोधे अगर हमारे गार्डन में लगे हुए हो तो हमें फूलों की भी कमी महसूस नहीं होती और जब ये अपने रंगों को हमारे गार्डन में भिखेरते हैं तो हमारे गार्डन की खुफशूरती में ये चारचान लगा देते हैं तो आज मैं आप से कुछ ऐसे ही पोधों के नाम और दाम सेयर करने वाली हूँ अगर आप भी इन पोधों को लगाना चाहते हैं तो इस टाइम पर बहुत ही आसानी सी इनरसी पर आपको मिल जाएंगे तो देखी लिस्ट में पहला पोधों जो हमारा आता है यह है स्टारलाइट फाइकस, फाइकस में और वी वराइटी आती है लेकिन अगर आप गार्डन को कलरफुल बनाना चाहते हैं तो यह वाली वराइटी आप जरूर लगाए यह प्लांट आपको हंड्रेट से लेके 150 तक की रेंज में मिल जाएगा नेक्स्ट है सफलेरा, सफलेरा भी गार्डन को कलरफुल बनाने के लिए बहुत अच्छा ओप्सन है इसकी लीफ्स देखे किस तरह से ग्रीन और येलो का वेरिगेशन इन में रहता है यह प्लांट बहुत हाड़ी होता है इसको आप इंडोर आउडोर कहीं पर भी ग्रूव कर सकते हैं यह प्लांट आपको 100 से 150 तक की रेंज में मिलेगा नेक्स प्लांट यह कलेथिय की एक वराईटी है इसकी लीफ में वाइट और ग्रिन का वेरिगेशन रहता है और कलेथिय में और भी वराईटी आती है इनकी ज़द तर 50 तू 60 रुपेजे में आपको मिल जाएंगा नेक्स्ट फ्लैन्ट है यह ड्रेसिना, ड्रेसिना बहुत सारी color variety में आते हैं, इसकी हर एक color variety एक से बढ़ कर एक होती है, वी ड्रेसिना की variety है, इनकी leaves देखे किस तरह से sign कर रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कि किसी ने color कर दिया हो, तो आप अगर अगर अपने garden को colorful बनाना च तो अपने गार्डन में ड्रशीना को जरूर एट कीजिए यह बहुत हार्डी और पर्मनेंट कम देखवाल में ग्रू होने वाले पोदे हैं इनको आप आउड़ोर इंडोर कहीं पर भी ग्रो कर सकते हैं यह भी एक ड्रशीना की वराइटी है इसको ड्रशीना मजेंटा की ना movement fake uhler on water alien me 이야기 पुड़ की उतित्हुत पोदे में दम्मदे मिलेंगी और इसकी सफ्री पोधे में आज पो बता रहे हुं सारहीग इपॉधे पर्मनेंट है एक बार आपके गार्डन में और तो हमेशा के लिए आपके गार्डन में बने रहेंगे स्बांट है नेक्ट ट्रूनि या फिर 500 तक की रेंज में भी आते हैं वराइटी के ओपर डिपैंड करता है कि कौन सी कलर्स वराइटी का प्लांट है नेक्स्ट यह गोल्डन मनी प्लांट इनकी लीफ्स में ग्रीन और गोल्डन का वेरिगेशन रहता है इस प्लांट को आफ हैंगिंग बास्केट में या फ इनकी लीफ्स छोटी-छोटी सी होती है और इनकी लीफ्स में वाइट और ग्रीन का वेरिगेशन रहता है यह प्लांट आपको 60-80 रुपीज में मिलेगा मनी प्लांट में बहुत सारी विराइटी आती है ज्यादा तर इनकी विराइटी आपको 50-60 रुपीज में मिल जाए नेक्स्ट है यह Marvel KingRockhogen, इनकी Leafs में वाइट और ग्रीन का वेरिगेशन रहता है, इसकी Leafs थोड़ा सा लंबी-लंबी होते हैं, और Marvel King guns の Leafs सिर्फ होते हैं वो-धो हे contemporary होते हैं पर्मनेंट है ये भी आपको 50-60 रुपीज में मिल जाएंगे नेक्स प्लांटे देखिए क्रोटोन क्रोटोन भी बहुत सारी कलस वराइटी में आते हैं इसकी भी हर एक कलस वराइटी एक से बढ़ कर एक होती है गारडन में कलर एक करने के लिए क्रोटोन भी बहुत ही अच्छा उप्सन है क्रोटोन के जादे तर सभी वराइटी आपको 60-80 रुपीज में इसली मिल जाएंगे इसकी एक दो वराइटी ऐसी होती है जो आपको कोश्टनी मिलेगी लेकिन ये जो आप प्लांट देख रहे हैं तीनों प्लांट आपको 60-80 रुपीज में मिल जाएंगे नेक्स्ट देखिए डेफन वीक्या डेफन वीक्या की जो लीप्स होती है इनमें देखिए किस तरह से ग्रीन और वाइट का वेरिगेशन रहता है ये भी 2-3 वराइटी में आते हैं ये जो आप सामने देख रहे हैं ये भी एक डेफन वीक्या की ही वराइटी है ये प्लांट भी आपको 60-80 रुपीज में मिल जाएंगे नेक्स्ट देखिए विक्टॉरिया ड्रेशिना ये वी ड्रेशिना की ही एक वराइटी है ये प्लांट आपको थोड़ा कोष्ट ने मिलेगा 150 से लेके 200 तक की रेंज में ये मिलेगा Next देखिए Song of India Song of India भी 2-3 वराइटी में आते हैं इनकी जो लीफ्स हैं देखिए किस तरह से इन में यलो और ग्रीन का कॉमिनेशन है ये प्लांट भी बहुती सस्ते होते हैं 40-60 रुपीज में आसानी से मिल जाएंगे Next देखिए Purple Heart Purple Heart भी बहुती अच्छा उफ्सन है गार्डर में कलर एट करने के लिए इसमें इस तरह से छोटे-छोटे से पिंग कलर के फ्लावर भी आते हैं और ये प्लांट हेंगिंग बास्केट में छोटे से छोटे पोर्ट में बहुती ब्यूटिफुल लगता है ये प्लांट आपको 50-60 रुपीज में मिल जाएगा Next देखिए Money Heart इनकी जो लीप्स होती हैं देखिए किस तरह से इनमें डार्क येलो और डार्क ग्रीन का वेरिगेशन होता है ये प्लांट बहुत हाड़ी होता है कटिंग से असानी से ग्रोव हो जाता है और ये प्लांट आपको 50 रुपीज में मिल जाएगा Next देखिए Sweet Potato ये भी 2-3 कलर में आती है डार्क परपल, नियोन और एक कलर और इसमें आता है उसमें वाइट और ग्रीन का वेरिगेशन रहता है ये भी कार्डन में कलर एट करने के लिए बहुत ये अच्छा ओप्सन है इनमें ग्रीन और लाइट येलो का कॉमिनेशन है ये प्लांट आपको 50-60 रुपीज में मिलेगा Next देखिए Spider प्लांट इस प्लांट में रनर्स निकलते हैं जब वो नीची की तरप को लटकते हैं तो देखने में सुन्दर लगते हैं और ये छोटे से छोटे पोट में मग में, बोटल्स में आसानी से ग्रोग करता रहता है ये थोड़ा सेड़ लविंग प्लांट है डारेक्सलनाइट में इसको मत रखे अगर इसको हम रखते हैं तो इसकी लीप्स बगराद जलने लगती है तो ये प्लांट भी आपको 50 to 60 रुपीज में मिल जाएगा नेक्स्ट है ये डेविल्स वैक बोन ये भी 2-3 कलस वराइटी में आती है ये जो आप सामने देख रहे हैं इनमें ग्रीन और वाइट का वैरिगेशन है ये प्लांट भी आपको 40 to 60 रुपीज में मिल जाएगा ये भी डेविल्स वैक बोन की वराइटी है दोनों ही वराइटी आपको 50 to 60 रुपीज में मिल जाएगा नेक्स्ट है स्नेक प्लांट ये भी बहुत सारी वराइटी में आते हैं और बहुत ही हाड़ी होते हैं आप इनको इंडोर आउटओर कहीं पर भी ग्रोव कर सकते हैं ये एर प्यूरिफायर भी होते हैं तो इन प्लांट को आप रूम में भी रख सकते हैं ये संस्वेरिया है ये भी स्नैक प्लांट की ही वराइटी है इन में छोटे-छोटे से नीचे से बेवी प्लांट निकलते तो एक प्लांट आपके गार्डन में अगर आ गया तो आपके पास इसके बहुत सारे प्लांट तयार हो जाएंगे सभी प्लांट बहुत हार्डी होते हैं इनको पानी की जो रिक्वार्मेंट होती है वो बहुत कम होती है यह भी आपको 60-80 रुपीज में मिल जाएंगे next देखिए कोलियस, कोलियस भी बहुत सारे कलास रंगों में आते हैं और ये प्लांट गार्डन में जहां भी रखे वे होते हैं अलगी नजर आते हैं, ये प्लांट बहुत ही सस्ते होते हैं 20 रुपीज ते स्टार्ट होके, जादे से जादे ये 40 या 50 रुपीज तक की रेंज में इजली नर्सरी पर मिल जाते हैं, और कटिंग से भी आसानी से ये ग्रो हो जाते हैं इस्टे देखिए रियो या फिर बोट लिरी के नाम से भी इसको जाना जाता है इसकी जो लीफ्स होती है, पीछे की तरफ से डार्क परपल होती है, आगे की तरफ से ग्रीन होती है तो ये प्लांट भी आपको 50 रुपीज में मिल जाएगा ये भी गार्डन में कलर एड करने के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट होता है और ये प्लांट तो बहुत ही सस्ता होता है 5 ये 10 रुपीज में हमारे हाँ ये मिल जाता है, तो इसको भी आप ला सकते हैं तो चली फ्रेंज कैसी लगी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सेर, कमेंट कीजी और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो पिली चैनल को सस्काइब भी कर लेजी